अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की ये वीडियो Guest posting course की नंबर फोर वीडियो है और इस वीडियो के अंदर हम ये देखने वाले हैं कि किस तरह से हमने एक लिस्ट बनानी है, एक शीट कैसे बनानी है Guest posting websites की और उसके अंदर किस तरह से वेबसाइट्स को सेव करके रखना है कि कौन सी वेबसाइट के कितने ट्रैफिक है, कितनी डी है, कितना डी आर है, सारा कुछ किस तरह से ये करना है। अब प्रीवियस वीडियो के अंदर हमने देख लिया था कि हमने किसी भी वेबसाइट को किस तरह से चेक करना होता है उसे एक Guest posting website कंसीडर करने से पहले। अब आपने क्या चीज़ चेक करनी होती है वो मैंने आपको उस वीडियो के अंदर बता दिया था, तो आप वीडियो देख सकते हैं, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको मिल जाएगा। अब आपने किस तरह से शीट बनानी है तो उसके लिए कोई ये लंबा चौड़ा काम नहीं है, कोई इतना हैवी प्रोसीजर नहीं है, सिंपल सी बात है। आपने आ जाना है अपने मोबाइल के ऊपर, या सॉरी कंप्यूटर के ऊपर, मोबाइल पर तो ये काम नहीं होगा, कंप्यूटर पे आपने आ जाना है। सबसे पहला काम आपने क्या करना है, आपने गूगल क्रोम को ओपन कर लेना है और आपने यहाँ पे आके सर्च कर लेना है गूगल शीट्स। अब यहाँ पे मैंने गूगल शीट्स सर्च की और ये दूसरे नंबर पे वेबसाइट आ रही है docs D O C S dot Google dot com, इसको हमने ओपन करना है। अभी ये वेबसाइट ओपन हो जाएगी, हमारे पास एक शीट ओपन हो जाएगी। अब ये शीट ओपन हो गई है, इसके अंदर हमने सारा डाटा जो है वो रखना है। अब यहाँ पे जो है वो सबसे पहले तो हम इसको एक नाम दे देते हैं Guest posting sites. अब ये हमने इसको एक नाम दे दिया Guest posting site. इधर आपने पहले बॉक्स के अंदर लिख लेना है डोमेन, अगले बॉक्स के अंदर आपने लिख लेना है जी डी आर, नेक्स्ट के अंदर आपने लिख लेना है डी ए, उसके आगे आपने लिख लेना है ट्रैफिक और उसके आगे आपने सिंपल क्या लिख लेना है spam score. Spam score spam score लिखने के बाद ये चार चीज़ें तो आपने मस्ट है ना लिखनी लिखनी है। अब इसके सामने आपने दो तीन चीज़ें, दो चीज़ें और लिख लेनी है। एक स्टेटस, स्टेटस ये मैं आपको बताता हूँ ये आपने क्यों लिखना है, ठीक है। स्टेटस, स्टेटस लिखने के बाद इधर आपने प्राइस लिख लेनी है, यहाँ पे पी आर आई सी ई। अब ये चार पांच चीज़ें आपने इंक्लूड करनी है अपनी लिस्ट के अंदर जो कि ज़रूरी हैं। आप इधर यहाँ पे रेट भी लिख सकते हैं, यहाँ पे प्राइस भी लिख सकते हैं। अब इतना करने के बाद आपने ये चार पांच चीज़ें ऐड कर ली। अब इसको हम थोड़ा सा मुख्तलिफ कर लेते हैं जी। इसका पहले तो हम चेंज कर लेते हैं, ये यहाँ पे फ़ॉन्ट चेंज कर लेते हैं। अब इसका हम थोड़ा सा साइज़ बढ़ा लेते हैं, ठीक है। साइज़ ये मैंने बढ़ा लिया, बहुत है। और इसका हमने कलर थोड़ा मुख्तलिफ रखना है। कलर में मैं आ जाता हूँ, ये जो है फ़ॉन्ट का कलर है, वाइट कलर नहीं, वाइट कलर नहीं, वाइट कलर रख लेते हैं और बैकग्राउंड जो है ना ब्लैक कर लेते हैं। इसके अंदर आपने दो चीज़ें मज़ीद और ऐड करनी है। एक ये कि आपने इसके अंदर सिंपल से आके इंसर्ट करना है कॉलम, यहाँ पे आपने लिख लेना है कैटेगरी, कैटेगरी लिख ली और इसके बाद एक और कॉलम आपने इंसर्ट कर लेना है, यहीं पे आप इंसर्ट कर लें। यहाँ पे आपने सिंपल इसका लिख लेना है कॉन्टैक्ट मेथड, ईमेल लिख लेनी है जो भी है। यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ कॉन्टैक्ट। सो ये नौ चीज़ें जो है ना आपने अपनी लिस्ट के अंदर लाजमी रखनी है। एक डोमेन, डोमेन नेम क्या है, दूसरा डोमेन रेटिंग, तीसरा D A domain authority, traffic, category किस कैटेगरी की है वो वेबसाइट, कॉन्टैक्ट ईमेल है या फॉर्म वगैरह है वो आपने यहाँ पे लिखना है। उसके बाद स्पैम स्कोर, वो भी आपने इधर ऐड करना है। और उसके अलावा आपने इधर स्टेटस ऐड करना है कि आपने उसको कॉन्टैक्ट कर लिया या नहीं, और फिर जो आपका रेट फिक्स हो जाएगा वो आपने यहाँ पे एंटर कर लेना है। तो परेशान नहीं होना, सब कुछ आपको प्रैक्टिकली करके दिखाते हैं। लास्ट लेक्चर आपने देखा है, उसके अंदर मैंने आपको बताया था कि ये इस वेबसाइट के बारे में हमने देखा था, ये वेबसाइट मैंने ओपन की थी टेक के रिलेटेड। तो इसी इन्हीं वेबसाइट को मैं यहाँ पे इन्हीं वेबसाइट को ऐड करता हूँ और इन्हीं वेबसाइट की अथॉरिटी वगैरह चेक करके हम उसके अंदर ऐड करते हैं। तो यहाँ पे लिंक मैंने कॉपी किया, सबसे पहले तो लिंक कॉपी करके आपने आ जाना है जी दोबारा शीट में और यहाँ पे आकर लिंक पेस्ट कर दिया। अब लिंक हमने ऐड कर लिया है। लिंक ऐड करने के बाद आपने दूसरा काम क्या करना है जी, आपने उसी वेबसाइट पे आ जाना है, राइट फॉर अस के पेज पे आ जाना है, जहाँ पे ये आपको अलाउ करती है कि आप जो है वो मतलब कॉन्टैक्ट कर सकते हैं जहाँ पे ईमेल पे। तो यहाँ पे आप देखिए लिखा सबमिट ब्लॉग पोस्ट, आपने इधर आ जाना है। एक पेज होता है, ठीक है, हर वेबसाइट पे, जहाँ पे सारा कुछ लिखा होता है कि हम ब्लॉग पोस्ट एक्सेप्ट करते हैं तो कितने में करते हैं, क्या आप ईमेल वगैरह सारा कुछ। तो यहाँ पे देखें जी, इधर नीचे आता हूँ तो इन्होंने एक फॉर्म इधर दिया हुआ मुझे, फॉर्म दिया हुआ है कि आप इस फॉर्म के ऊपर फिल करके भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। उसके अलावा एक नीचे ईमेल भी दी हुई है। तो ईमेल को क्या करेंगे, हम राइट क्लिक करेंगे, कॉपी ईमेल एड्रेस करेंगे। ये ईमेल एड्रेस मैंने कॉपी कर लिया है। दोबारा शीट पे आएँ, कॉन्टैक्ट के अंदर आके आपने ईमेल एड्रेस कंट्रोल वी करके पेस्ट कर देना। ईमेल एड्रेस भी लिख लिया और हमने डोमेन भी लिख ली। अब हमने इसके डोमेन रेटिंग चेक करनी है, कितनी डोमेन रेटिंग है, तो हम बैकलिंक चेकर पे आ जाएंगे और बैकलिंक चेकर के ऊपर आपने लिंक को पेस्ट करना है और यहाँ पे ये हमको इसकी डोमेन रेटिंग वगैरह जो है वो बता देगा। 22 डोमेन रेटिंग है, ठीक हो गया जी। अब इसकी ट्रैफिक चेक कर लेते हैं। लास्ट वीडियो के अंदर वैसे हमने ये चेक भी किया था, तो आप वो वीडियो भी देख सकते हैं। अब इसकी 2500 ट्रैफिक है और 22 इसकी रेटिंग है। तो हम दोबारा आ जाते हैं, यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ 22 और ट्रैफिक कितनी है 2.5 के। अब क्या चीज़ रहेगी, डीए और कैटेगरी। कैटेगरी आपको पता है कौन सी है, टेक्नोलॉजी की है, ठीक है। अब क्या रह गया जी, डीए, डोमेन अथॉरिटी और स्पैम स्कोर। ये भी मैंने आपको बताया था कहाँ से चेक करना है। ये आप इस वेबसाइट पे आके चेक कर सकते हैं, लेट मी पोस्ट, और इस पे आके आपने सिंपल पेस्ट कर लेना अपना लिंक और चेक कर लेना। अब यहाँ पे देखें इसकी जो डी ए वगैरह वो भी आ जाएगा, 51 डी ए है और 1 स्पैम स्कोर है। तो हम क्या करते हैं, दोबारा शीट पे आ जाते हैं, यहाँ पे लिख लेते हैं 51 डी ए डोमेन अथॉरिटी और स्पैम स्कोर कितना है, 1%, 1% इसका है स्पैम स्कोर। सो इतनी चीज़ें आपने ऐड करनी है। ओके जी, अब दूसरी वेबसाइट पे आ जाना है आपने, ये वेबसाइट हमने ऐड कर ली, ठीक है। दूसरी वेबसाइट पे उसका आपने लिंक कॉपी किया और आपने इसी तरह से वन बाय वन जो भी वेबसाइट्स आपने निकाली हैं उनको चेक कर लेना। जो वेबसाइट सही है उसको आपने अपनी लिस्ट के अंदर ऐड करना है और जो वेबसाइट सही नहीं है, यानी जिसकी अथॉरिटी कम है, जो वेबसाइट मतलब इस लायक नहीं है कि उसको चेक किया जाए, तो उसको आपने कंसीडर नहीं करना। आपने इसी तरह से वन बाय वन चेक करना है। ये मुश्किल काम होता है और ये आपने लाजमी करना है और ये पहला काम होता है। आपने तकरीबन डेढ़ से दो सौ वेबसाइट के साथ कॉन्टैक्ट करना होता है और उसके साथ डील डन करके रखनी होती है। फिर आपने क्लाइंट हंटिंग की तरफ जाना होता है, फिर आपने क्लाइंट्स को देखना होता है। पहले आपने दो सौ वेबसाइट निकालनी है, उनके साथ कॉन्टैक्ट करना है और फिर आपने अगला काम करना होता है। अब यहाँ पे इसकी भी मैंने सारी चीज़ें ऐड कर ली। देखिए जी, यहाँ पे आता हूँ, इसका मैं लिंक पेस्ट कर देता हूँ। इसकी डोमेन रेटिंग कितनी आई है जी, 44 और ट्रैफिक कितना है 7.2 के। 44 डोमेन रेटिंग है और 7.2 कि इसकी ट्रैफिक है। ये भी वेबसाइट टेक्नोलॉजी की है, यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ टेक्नोलॉजी की वेबसाइट। अब दोबारा वेबसाइट पे आ जाते हैं, इसका हम कॉन्टैक्ट मेथड देख लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए नीचे आता हूँ तो ये लिखा हुआ है हेयर, इसके ऊपर मैं टैप करता हूँ तो मेरे पास एक न्यू न्यू पेज ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पे पेज आया है तो इनके कोई ईमेल एड्रेस हमारे पास नहीं है, तो हम इस पेज का लिंक को कॉपी करेंगे और इसी पेज को एज इट इज़ यहाँ पे ऐड कर लेंगे। हम ये इसलिए यहाँ पे ऐड कर रहे हैं कि जब हम ईमेल करेंगे इनको तो हमें पता चल जाएगा कि इस वेबसाइट की अथॉरिटी कितनी है, ये किस कैटेगरी की है, ये सारा कुछ हमें हमारे सामने आ जाएगा। तो हम सिंपल यहाँ पे अब इसको कॉन्टैक्ट करना है तो ईमेल कॉपी करेंगे, उसको ईमेल कर देंगे। हमें दोबारा जाके सर्च करने की ज़रूरत नहीं होगी क्योंकि ऑलरेडी हम ये चीज़ कर रहे हैं और हमने करके रख लिया है। और इसका अब स्पैम स्कोर और वो देख लेते हैं, छब्बीस है इसका डी ए और एक स्पैम स्कोर है। सिंपल कितना है जी डी ए, ट्वेंटी सिक्स डी ए है और वन परसेंट स्पैम स्कोर है, वन परसेंट स्पैम स्कोर। तो इसी तरह से आपने वन बाय वन जो भी वेबसाइट्स हैं ना उसकी लिस्ट निकाल के रख लेनी है। अभी मैं आपको अपनी वेबसाइट दिखाता हूँ जिनके साथ मैंने डील कर रखी हुई है, जिनके साथ मैं डील कर रहा हूँ, मैंने किस तरह से लिस्ट बनाई है और कितनी लंबी लिस्ट बना रखी है। और आपने भी उसी तरह से यही काम करना होता है, ठीक है। ये नहीं है कि आपने कोई दस से पंद्रह वेबसाइट निकाली और उनके साथ कॉन्टैक्ट कर लिया। अब पता क्या होता है कि आप आपके माइंड में है आपने सौ वेबसाइट निकाल ली Guest posting की जो अच्छी हैं, जिसका D A D R domain rating traffic वगैरह सब कुछ ठीक है। अब आपने उनके साथ कॉन्टैक्ट किया। अब क्या है कि ज़्यादातर जो वेबसाइट्स हैं ना वो आपको रिस्पॉन्स कर देती हैं, लेकिन सौ में से तकरीबन तीस से चालीस वेबसाइट्स आपको रिस्पॉन्स नहीं करेंगी, आप कॉन्टैक्ट नहीं होगा आपका उनके साथ, डील नहीं होगी। तो आपने ज़्यादा से ज़्यादा वेबसाइट निकालनी है, ज़्यादा से ज़्यादा वेबसाइट के साथ डील करनी है और उनके साथ कॉन्टैक्ट करना है, ठीक है। अब अगर आप देखें तो यहाँ पे मैं अपनी खुद की जो वेबसाइट्स है जिनके साथ मैं कॉन्टैक्ट कर रहा हूँ, मैंने किस तरह से लिस्ट बना रखी है, मैं ये खुद आपको शो करवा रहा हूँ। वैसे लोग आपको दिखाते नहीं हैं, मैं आपको ये दिखा रहा हूँ। यहाँ पे मैंने कुछ चीज़ें ब्लर कर रखी हैं, ये देखें ये मेरे पास कितनी लंबी लिस्ट पड़ी हुई है, ठीक है। ये लिस्ट पड़ी है, मैंने उनके साथ कॉन्टैक्ट किया हुआ है, सारा कुछ मैंने चीज़ें हाईलाइट करके रखी हुई हैं। आगे आप फर्दर चलेंगे तो मैं आपको ये भी बताऊंगा कि किस तरह से आपने मुख्तलिफ जो है वो चीज़ें हाईलाइट करनी है और अपने काम को फास्ट किस तरह से करना है। यानी आपने जो काम करना होता है दस दिन के अंदर, वो आपने एक से डेढ़ दिन के अंदर काम किस तरह से करना है, ये भी हम अपनी नेक्स्ट वीडियोस के अंदर देखेंगे। लेकिन इस वीडियो के अंदर जो अभी लेक्चर चल रहा है ये थोड़ा बेसिक है, इसको बेसिक ही रहने दें, बेसिक अभी चीज़ें समझ लें और इस तरह से काम करना शुरू करें। जिस तरह जब आप बेसिक से आप काम करना शुरू करेंगे ना, आपको एक आइडिया हो जाएगा, आपको पता चल जाएगा कि इसके अलावा क्या मेथड्स हैं, उसके थ्रू भी आप काम कर सकते हैं। तो अगर आपके पास वो टूल्स नहीं होंगे तो आप उसके बिना भी आप काम कर सकते हैं। लेकिन अभी के लिए आपने इसी तरह से काम करना है, इसी तरह से आपने लिस्ट बनानी है। लिस्ट बना के अब आपने one by one websites add करनी है, वन बाय वन उनका D A D R spam score, traffic, contact method सब कुछ चेक करके आपने लिस्ट बना लेनी है। सो आज की इस वीडियो के अंदर बस इतना ही। नेक्स्ट लेक्चर में हम ये देखेंगे कि किस तरह से हमने Guest posting sites के जो ओनर हैं, जो एडमिन हैं, उनके साथ हमने कैसे डील करनी है, उनको उनके साथ हमने ईमेल कैसे करनी है और उनके साथ कॉन्टैक्ट कैसे करना है, तो वो हम अपने नेक्स्ट लेक्चर के अंदर देखेंगे। आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।